Namskar दोस्तों, real banking यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं घर बैठे बैठे ऑनलाइन कैसे हम sbi bank का auto sweep facility यानी MOD अकाउंट क्लोज कर सकते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, MOD अकाउंट क्या है और इसके बारे में हमने जानकारी पहले ही वीडियो में दे रखी है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं स्पेशली कैसे हम इसको कैंसिल कर सकते हैं, कैसे क्लोज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको चले जाना है आपके ब्राउजर में, ओपन कर लीजिए आपका ब्राउजर और सर्च कीजिए online banking. दोस्तों आप देख सकते हैं ये sbi bank का ऑफिशियल online banking पोर्टल है, जहां पे हमें पर्सनल बैंकिंग वाले सेक्शन में जो लॉगिन वाला ऑप्शन है यहां पे क्लिक करना है। कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला आइकन है यहाँ पे यूजर नेम, तो हमें यूजर नेम और पासवर्ड डालना है और कैप्चा कोड डाल के लॉगिन कर लेना है। दोस्तों वीडियो में मैं जो भी बता रहा हूँ आपको कहीं पे भी कोई समस्या हो तो आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं, मैं कमेंट में आपकी ज़रूर मदद करने की पूरी कोशिश करूंगा। और यहाँ पे आप देखें तो ये online banking का आपका जो नेट बैंकिंग है इसका जो पोर्टल है आप देख सकते हैं इंटरफेस हमारे सामने आ चुका है। सबसे पहला यहाँ पे लिखा है माई अकाउंट एंड प्रोफाइल, और इसी लाइन में अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक फिक्स डिपॉजिट वाला ऑप्शन। तो हमें जो फिक्स डिपॉजिट यानी एफडी वाला है यहाँ पे हमें क्लिक करना है। तो हम हमारे सामने देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा ई टी डी आर और एस टी डी आर वाला। ये जो ऑप्शन है हमें इसी के ऊपर क्लिक करना है, आप ध्यान से देख लीजिए। दोस्तों आप कौन से राज्य से हमारा वीडियो देख रहे हैं प्लीज कमेंट में जरूर बताइए ताकि हमें पता चल सके कि हमारे व्यूअर्स कहाँ से बिलोंग करते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं ये इंटरफेस हमारे सामने है। सबसे पहला प्रोफाइल में हमने यहाँ पे क्लिक किया था E T D R slash S T D R. तो यहाँ पे आप देखिए तो बहुत सारी चीजें हमारे सामने देखने को मिल गई है। सबसे पहला है एफ डी के लिए है, फिर यहाँ पे दूसरी इनकी स्कीम है और नंबर तीन पे हमको एक देखने को मिलेगा E T D R slash S T D R M O D. M O D यानी मल्टी ऑप्शन डिपॉजिट, जिसको S B I M O D कहता है, और दूसरी बैंक है उसको auto sweep facility कहते हैं। बात एक ही है। अब हमें इसी के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोसीड वाला आइकन है। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि हमारे वीडियो से आपकी मदद हो रही है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए। और यहाँ पे आप देखें तो बहुत सारे ऑप्शन हमको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे लास्ट में हमें ऑप्शन मिलेगा क्लोज अकाउंट प्री मैच्योरली, हमें इसी के ऊपर हमको क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद में दोस्तों कुछ ऐसे इंस्ट्रक्शंस आते हैं जिनको हमें प्रोसीड कर देना है, जिसको मैं टेक्निकल इश्यू के कारण रिकॉर्ड नहीं कर पाया, बट आपको केवल एक प्रोसीड करना है और कुछ भी नहीं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपका अकाउंट सिलेक्ट करने को बोलेगा तो हमें अकाउंट सिलेक्ट करना है और वापस प्रोसीड कर देना है। दोस्तों इन द एंड हमारे सामने लिखा होगा योर, फिर यहाँ पे आपका अकाउंट या फिर आपका जो भी अकाउंट नंबर होगा वो लिखा आएगा और free has been successfully closed, और यहाँ पे आपके सामने इंफॉर्मेशन दे रखी है। पर अब सबसे ज्यादा जरूरी बात की मैं आपको बताना चाहूंगा, सुबह से आठ के लगाकर रात के आठ बजे तक के बीच में ही आपको ये जो स्टेप है उसको फॉलो करना है। अगर आप उसके बाद में करेंगे तो आपका नेक्स्ट बिजनेस डे पे आपका काम होगा। अगर आप चाहते हैं सेम बिजनेस डे पे इंस्टेंटली आपका काम हो जाए तो सुबह के आठ से रात के आठ बजे के बीच में ही आपको ये काम करना है। आशा करता हूँ जो इन्फॉर्मेशन मैंने आज अब तक पहुंचे आप सभी के लिए फायदेमंद रही होगी। इसी बात पे एक लाइक जरूर बनता है। आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।